इस ट्यूटोरियल में हम पहले GitHab से आवश्यक सभी कार्यक्रमों को डाउनलोड करेंगे और फिर उन्हें क्रमिक रूप से स्थापित करेंगे। हार्डवेयर आवश्यकताओं की समीक्षा करें और सुनिश्चित करें कि आपका कंप्यूटर इसके लिए उपयुक्त है। किसी भी ब्राउज़र में एक खोज इंजन में GitHub PrizmCore लिखना, आप लिंक पर क्लिक कर सकते हैं और उस टैब या गूगल खोज लिंक पर स्विच कर सकते हैं। GitHub पर PrizmCore का चयन करें। यह लिंक प्रिज्म क्लिक के बारे में सभी वीडियो के तहत है। हम GitHub PrizmCore रिपॉजिटरी पर गए। यहाँ प्रिज्म ब्लॉकचेन के डेवलपर्स से सभी लिंक है। विंडोज पर प्रिज्म को डाउनलोड करने के लिए लिंक पर क्लिक करें। आप अपना ऑपरेटिंग सिस्टम चुनें। सिस्टम पूछता है कि कहाँ डाउनलोड करना है। डेस्कटॉप पर चयन करें। तुरंत सहेजे पर क्लिक करें। प्रिज्म आइकन डेस्कटॉप पर दिखाई दिया। ब्लॉकचेन के पूरे इतिहास को नोड में तेजी से डाउनलोड करने के लिए मैं आपको डीबी फोल्डर का स्नैपशॉट डाउनलोड करने की सलाह देता हूँ। ऐसा करने के लिए यहाँ जाए GitHub प्रिज्म को डाउनलोड करने के लिए चुनें official blockchain snapshot folder torrent नहीं तो जिप। मैं जिप फोल्डर का चयन करता हूँ। आप इसे अपने डेस्कटॉप पर डाउनलोड कर सकते हैं। मैं सी ड्राइव पर जगह बचाने के लिए डी ड्राइव पर डाउनलोड करूँगा। मेरे कंप्यूटर पर जाएं। Press disk D Prizm DB folder download किया गया है। दाएं माउस बटन के साथ उस पर क्लिक करें। गुणों का चयन करें। इस फोल्डर का वजन चौदह दशमलव छह जीबी है। रिपॉजिटरी पर जाएं, प्रिज्म पर GitHub और डाउनलोड पर क्लिक करें। जावा 8 के लिए PrizmCore you दो सौ इक्कीस विंडोज डेस्कटॉप पर संग्रह डॉट सिप क्लिक करें। सहेजे डॉट डाउनलोड किया गया फोल्डर डेस्कटॉप पर प्रकट होता है। जावा GitHub रिपॉजिटरी पर वापस जाएं और सभी ऑपरेटिंग सिस्टम v.1.2 या v.1.32 के लिए डाउनलोड PrizmCore अंडरस्कोर मॉड्स का चयन करें। डेस्कटॉप पर रक्षा कर फोल्डर मॉड v.1.32 desktop पर प्रकट हुआ। इस वीडियो के पहले खंड में हमने चार पूरी तरह से मुफ्त कार्यक्रम डाउनलोड किए। अपने कंप्यूटर पर अपना स्वयं का नोड स्थापित करने के लिए सी ड्राइव पर निःशुल्क प्रिज्म को सॉफ्टवेयर ब्लॉकचेन इतिहास के सिंक्रनाइजेशन को गति देने के लिए डी को चलाने के लिए 5 जनवरी 2023 तक मुफ्त ब्लॉकचेन इतिहास। तीन नोड के पूर्ण संचालन के लिए निःशुल्क जावा आठ यू दो सौ इक्कीस और नोड में सभी कार्यों को प्रदर्शित करने के लिए एक मुफ्त मॉड। इस वीडियो के दूसरे खंड वॉलेट्स डॉट इन आपके forging में हम डाउनलोड किए गए कार्यक्रमों को लॉन्च करने के लिए आगे बढ़ते हैं। हम पहले नोड शुरू करते हैं।
इस आइकन पर क्लिक करें। व्यवस्थापक के रूप में चलाएं। एक टिक रखें। अगले बटन पर क्लिक करें। यहाँ भी एक टिक डालें और अगला क्लिक करें। इंस्टॉल पर क्लिक करें। इंस्टॉल पर क्लिक करें। बॉक्स को यहाँ अनचेक करें। फिनिश दबाएं। डेस्कटॉप पर एक प्रिज्म शॉर्टकट दिखाई दिया है। उस पर क्लिक करने और नोड को प्रारंभ करने से पहले डाउनलोड किए गए जावा आठ यू दो सौ इक्कीस को कंप्यूटर पर स्थापित करें। हम नियंत्रण कक्ष में जाते हैं। प्रोग्राम और घटक डॉट जांचें कि जावा का कौन सा संस्करण नोड के साथ स्थापित किया गया था। संस्करण आठ अद्यतन एक सौ बासठ स्थापित किया गया है और हमें यू दो सौ इक्कीस की आवश्यकता है। हटाए पर क्लिक करें। क्या आप वाकई हटाना चाहते हैं? हाँ, जावा को हटा दिया गया है। अब जावा आठ यू दो सौ इक्कीस फोल्डर पर क्लिक करें। शुरू करने के लिए दो निर्देश हैं, एक अंग्रेजी में, दूसरा रूसी में। इन दो फाइलों का चयन करें और व्यवस्थापक के रूप में चलाएं। नेक्स्ट, नेक्स्ट। डाउनलोड शुरू हो गया है। नेक्स्ट। स्थापना चल रही है। क्लिक करना क्लोज। हम नियंत्रण कक्ष में जाते हैं। प्रोग्राम्स डॉट और हम देखते हैं कि जावा आठ यू दो सौ इक्कीस स्थापित है। डॉट कंप्यूटर को पुनरारंभ करें। अब हमें जावा को अपडेट करने से रोकने की जरूरत है। ऐसा करने के लिए प्रारंभ क्लिक करें। सभी अनुप्रयोग। खोज जावा। चेक फॉर अपडेट्स। उपलब्धता। चेकमार्क निकालें। Do not check. Apply. Okay. Click करना। मेरा कंप्यूटर। खोज इंजन में सम्मिलित करें रजिस्ट्रू एडिटर। डाउनलोड करने के बाद आइकन पर क्लिक करें रजिस्ट्रू एडिटर। क्लिक करना। H K Y local machine. Click करना सॉफ्टवेयर। आगे प्रत्येक कंप्यूटर का अपना पथ होगा। यह देखने के लिए इन संक्रमणों की जांच करें कि कौन सा आपके अनुकूल है। आपका कार्य फोल्डर ढूंढना है। एनेबल जावा अपडेट। मेरे मामले में यह फोल्डर है। संगणक H K Y local machine software wow छह चार तीन दो node Java soft Java update policy enable Java update folder पर क्लिक करें। एनेबल जावा अपडेट। इकाई दर्ज करें शून्य। हटाएं। ओके पर क्लिक करें। अब आपका जावा नए भुगतान किए गए संस्करण में अपडेट नहीं किया जाएगा।
आप अपने डेस्कटॉप से जावा फोल्डर हटा सकते हैं। यदि आपने इसे वहां डाउनलोड किया है तो आप इसे डाउनलोड फोल्डर से भी हटा सकते हैं। हमने कंप्यूटर को रिबूट किया और नोड के लॉन्च के लिए आगे बढ़े। प्रिज्म शॉर्टकट पर क्लिक करें। गुणों का चयन करें। डॉट अगला फाइल स्थान डॉट स्थापित प्रोग्राम्स के साथ एक फोल्डर सामने आया है। डॉट हम पाते हैं प्रिज्म कॉन्फ़िग। इस फाइल का चयन करें। व्यवस्थापक के रूप में चलाएं बटन पर क्लिक करें। शीर्ष पंक्ति में अपना स्थिर आईपी पता लिखें। यदि आईपी गतिशील है तो फील्ड को खाली छोड़ा जा सकता है। यहाँ आप अपने नोड का नाम लिख सकते हैं। मैंने ValentinaSINEMA2 लिखा है। इस तरह मेरे YouTube चैनल को कहा जाता है। हम एक व्यवस्थापक पासवर्ड के साथ आते हैं और इसे इस फील्ड में सम्मिलित करते हैं। यहाँ हम आपके व्यक्तिगत वॉलेट से खुला पता डालते हैं जिसे आपने पहले ही इस वीडियो से बनाया है। यदि आपने अभी तक एक व्यक्तिगत बटुआ नहीं बनाया है तो आप नोड शुरू करते समय एक बना सकते हैं। हम डिफ़ॉल्ट रूप से चेकबॉक्स छोड़ देते हैं। पहली पंक्ति पर क्लिक करें। यहाँ स्थिर विश्वसनीय पते हैं जो पेरास में प्रदर्शित किए जाएंगे। यहाँ भी हम यहाँ कुछ भी नहीं छूते हैं। यहाँ हम दो चेकमार्क लगाते हैं। हम यहाँ भी कुछ भी नहीं बदलते हैं। सेव और स्टार्ट प्रिज्म। नोड लॉन्च की तैयारी कर रहा है और हम सभी फाइलों को बंद कर देते हैं। ब्लॉकिंग के बारे में एक चेतावनी जारी की गई है। चेतावनी पर ध्यान न दे और एक्सेस की अनुमति दे पर क्लिक करें। अपना देश चुनें। मैं पंजीकृत उपयोगकर्ता क्लिक करें। यदि आपने अभी तक एक व्यक्तिगत ऑनलाइन वॉलेट नहीं बनाया है तो इस आइकन पर क्लिक करें और इसके बजाय कुंजी के साथ एक आइकन दिखाई देता है और यहाँ तैयार पाठ दस्तावेज पर आपके द्वारा आविष्कार किया गया पासवर्ड डालें। पासवर्ड में रिक्त स्थान के साथ अपरकेस और लोअरकेस लैटिन अक्षरों के कम से कम 113 से 120 वर्ण शामिल होने चाहिए। इसे किसी पाठ दस्तावेज से कॉपी करें डॉट कॉपी करें डॉट अपना पासवर्ड यहाँ पेस्ट करें डॉट लॉगिन पर क्लिक करें। नोड आपके आविष्कार किए गए पासवर्ड के अनुसार आपको अपने बटुए से एक पता और एक सार्वजनिक कुंजी उत्पन्न करता है। वॉलेट पते पर क्लिक करें। आपके बटुए का विवरण सामने आता है। अपने बटुए में सार्वजनिक कुंजी कॉपी करें। इसे टेक्स्ट दस्तावेज में पेस्ट करें। वॉलेट पते पर क्लिक करें। वॉलेट पते की प्रतिलिपि बनाएं, इसे पाठ दस्तावेज में चिपकाएं, इसे कई बार डुप्लिकेट करें। नोड में इस वॉलेट से लॉग आउट करने के लिए बटन पर क्लिक करें। आइकन पर क्लिक करें।
सत्यापित करने के लिए अपना पासवर्ड डालें। इस प्रकार नोड में आप जितने चाहे उतने वॉलेट बना सकते हैं। आपका पता और सार्वजनिक कुंजी उस पते और सार्वजनिक कुंजी से मेल खानी चाहिए जो आपको पहले ही आपके पासवर्ड से प्राप्त हो चुकी है। दस्तावेज सहेजें, दस्तावेज का स्क्रीनशॉट लें और दस्तावेज को यूएसबी फ्लैश ड्राइव पर स्थानांतरित करें। यदि आपने पहले से ही एक ऑनलाइन वॉलेट बनाया है और आपके पास उससे एक पता है, तो अपना वॉलेट पता यहाँ डालें। याद रखें पर क्लिक करें। यदि आपके पास कई वॉलेट हैं, तो हर बार आप यहाँ दूसरे वॉलेट से एक नया पता डालें और याद रखें पर क्लिक करें। डिफ़ॉल्ट रूप से नोड आपके बटुए के 100 पते तक याद रखेगा और जब आप नोड छोड़ते हैं तो आप यहाँ अपने बटुए के बीच स्विच कर सकते हैं। तीर पर क्लिक करें, प्रवेश करें। ब्लॉकचेन वर्तमान में लोड किया जा रहा है। ब्लॉकचेन ने ब्लॉक शून्य से लोड करना शुरू कर दिया है। इसे 27 जुलाई 2018 को लॉन्च किया गया था। लॉन्च का समय 21 घंटे 17 मिनट उनसठ सेकंड है। नोड विंडो को छोटा करें पर क्लिक करें और ऐसा कंप्यूटर डॉट टू पर स्लीप मोड बंद करें। गियर पैरामीटर पर क्लिक करें। पावर और बैटरी का चयन करें। स्क्रीन और स्लीप मोड का चयन करें। स्क्रीन को अपरिवर्तित छोड़ा जा सकता है। 45 मिनट के बाद स्लीप मोड पैरामीटर पर क्लिक करें। चेकमार्क पर क्लिक करें। चुनना। इस सुविधा को कभी भी अक्षम न डिसेबल डॉट टू नींद मोड की अनुमति दे पर क्लिक करें। नोड को डाउनलोड करने में लगभग चार घंटे लगते हैं। डाउनलोड के दौरान नोड स्वचालित रूप से प्रिज्म ब्लॉकचेन नेटवर्क में 14 नोड से जुड़ा हुआ था। बैलेंस शीट पर अभी भी शून्य सिक्के हैं, क्योंकि यह बटुआ हाल ही में बनाया गया था और नोड को केवल आठ शून्य पाँच चार एक सात ब्लॉक की ऊंचाई पर लोड किया गया था। इसके लिए टास्कबार पर प्रिज्म आइकन पर क्लिक करें। शट डाउन। मेरे कंप्यूटर पर क्लिक करें। ड्राइव डी। डाउनलोड किया गया फोल्डर प्रिज्म डीबी। क्लिक करें। खोलें। अब चलो सी ड्राइव पर डीबी फोल्डर ढूंढते हैं। पहला विकल्प, मेरा कंप्यूटर सी ड्राइव बटा उपयोगकर्ता बटा उपयोगकर्ता नाम है। मेरे पास एक लेनोवो है। आपके पास user dot next app data हो सकता है।
Roaming, Prizm folder, Prizm DB folder. दूसरा विकल्प, मेरा कंप्यूटर, डिस्क सी खोज इंजन में लिखे प्रिज्म डीबी परिणाम की खोज की जा रही है। उस फोल्डर का चयन करें जिसमें पथ डिस्क सी बटा उपयोगकर्ता बटा लेनोवो ऐप डेटा रोमिंग बटा प्रिज्म। क्लिक करना। सी ड्राइव पर सभी फोल्डरों का चयन करें और हटाएं। फोल्डर खाली है। अब हम डिस्क डी पर सभी फाइलों का चयन करते हैं और उन्हें डिस्क सी पर खींचते हैं। लेन देन इतिहास की लोडिंग शुरू हो गई है। प्रक्रिया लंबी है, लेकिन उपयोगी है। मई 2023 तक ब्लॉक शून्य से बूट होने में कुछ दिन लगते हैं। डीबी फोल्डर डाउनलोड करना समाप्त होने के बाद अपने कंप्यूटर को पुनरारंभ करें। डॉट प्रिज्म गुण शॉर्टकट पर क्लिक करें। फाइल का स्थान प्रिज्म कॉन्फ़िग। नोड प्रारंभ करें। ब्लॉकचेन इतिहास को पूरी तरह से सिंक्रनाइज होने की प्रतीक्षा करें। आज 28 मई उत्पन्न ब्लॉकों की ऊंचाई दो पाँच चार चार नौ आठ दो इस वॉलेट पर शेष राशि अट्ठाईस हजार नौ सौ सत्तासी सिक्के हैं। धीरे धीरे लेकिन निश्चित रूप से। नोड डिस्कनेक्ट करें। GitHab डॉट से डाउनलोड किए गए मॉड फोल्डर पर क्लिक करें। फोल्डर खोलें। मॉड को मैन्युअल रूप से स्थापित करने के लिए फोल्डर में दो निर्देश हैं, एक अंग्रेजी में, दूसरा एक रूसी पर है। हम फोल्डर की सामग्री के स्वचालित प्रतिस्थापन का चयन करते हैं। यूआई फोल्डर पर क्लिक करें। सभी फाइलों और फोल्डरों का चयन करें। शॉर्टकट प्रिज्म प्रॉपर्टीज पर क्लिक करें। फाइलों का स्थान। इस फोल्डर में HTML folder पर क्लिक करें। यूआई फोल्डर ढूंढें, उस पर क्लिक करें। डॉट सभी चयनित फोल्डरों और फाइलों को यहाँ स्थानांतरित करें। डॉट और फाइलों को बदलने पर क्लिक करें। डॉट इससे मॉड की स्थापना पूरी होती है। इस मॉड को इंस्टॉल करने के बाद यह टैब आपके नोड में दिखाई देगा। फर्जी खाते। यह मॉड आपको अवसर देता है अपने सभी फोर्जर वॉलेट के सामान्य आंकड़ों को देखने के लिए, प्रत्येक वॉलेट के आंकड़ों को अलग से देखने के लिए। निरंतर विंडोज अद्यतनों के बाद कंप्यूटर के पुनरारंभ के साथ नोड शुरू करते समय यह मॉड केवल एक बटन पर क्लिक करके कुछ सेकंड में स्वचालित रूप से अपने सभी बटुए को forging से कनेक्ट करना संभव बनाता है। ऐसा करने के लिए डॉट ठीक एक पाठ दस्तावेज बनाए। डॉट इसमें अपने बटुए से पासवर्ड दर्ज करें, एंटर दबाएं। डॉट दूसरा पासवर्ड दर्ज करें, एंटर दबाएं। डॉट और अपने सभी बटुए से सभी पासवर्ड की पूरी सूची बनाएं। डॉट इस पाठ दस्तावेज को सहेजें, इसे यूएसबी फ्लैश ड्राइव पर स्थानांतरित करें और इसे कंप्यूटर से हटा दें।
कंप्यूटर के प्रत्येक पुनरारंभ के बाद नोड प्रारंभ करें। खाते बनाने के टैब पर क्लिक करें। forging खाते शून्य बटन कनेक्ट forging पर क्लिक करें। एक अनुरोध आता है। एक वॉलेट कनेक्ट करें या फाइल से चलाएं। फ्लैश ड्राइव मीडिया का चयन करें। forging कनेक्ट करने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। ब्राउज करें पर क्लिक करें और forging अकाउंट्स पर क्लिक करें और सभी प्रिज्म वॉलेट स्वचालित रूप से एक सेकंड में forging से जुड़ जाते हैं। PrizmCore स्थापित करना आसान है। किसी भी व्यक्ति के पास कंप्यूटर और इंटरनेट है, उसके लिए व्यक्तिगत कंप्यूटर पर ठंडा बटुआ स्थापित करना संभव बनाता है। इसलिए प्रिज्म सिक्के को लोगों का सिक्का कहा जाता है। इस वीडियो को अपने चैनलों पर अपलोड करें, इस जानकारी को साझा करें, अपने दोस्तों और परिचितों को अपने बटुए में व्यक्तिगत सिक्कों की पीढ़ी में भाग लेने का अवसर दें। सिक्कों में निष्क्रिय शाश्वत आय प्राप्त करें। विरासत के रूप में सिक्कों के साथ बटुए से पासफ्रेज छोड़ दें। किसी भी व्यवसाय में प्रिज्म क्रिप्टो सिक्का लागू करें। किसी भी सामान और सेवाओं के लिए अपने ग्राहकों को उपहार छूट के रूप में। मुझे आशा है कि वीडियो ट्यूटोरियल आपके लिए उपयोगी था। जैसे चैनल की सदस्यता लें, टिप्पणियां लिखें।
Так, дизель. Вставляем. Так, теперь мы здесь выбираем заправиться. Выбираем номер колонки. Вторая, ну так, дизельное топливо. Так, понятно. Ага, вот. Ну вот заправим 57 литров. Хотя у меня в машине нажимаем оплатить. Так, призм. Видите, призм такси. Окей. Подтвердить. Она заработала, она полилась, прикиньте. Вау, а тут еще и пишет сейчас, заправляемся. Слушайте, это просто огонь. Это просто огонь. Это что-то невероятное. До чего дошел прогресс. Видите, он еще показывает здесь. М-м-м, обалдеть.